ओटो नूडल्स वाला बिजुपुर नाम के गाउं में चाटरजी नाम का एक व्यक्ति उआ करता था वो नूडल्स बेचा करता था उसका बदरी नाम का एक बेटा था उसे नूडल्स अच्छे से बनाना तो आता था लेकिन वो बहुत आलसी था हमेशा काम ठीक से नहीं करता था और तो और काम को छोड़ कर दोस्तों के साथ जुवा भी खेलता था इससे एक दिन घर पर खाना खाते हुए बदरी के पास आकर चाटिट जी रे शादी होने के बाद तो कम से कम बद्दों के सोचे थे लेकिन घर पर ही पड़े हुए हो भैस कहीं के ऐसे ही रहा तो व्यापार कैसे चलेगा देखो अब तक जो मजे कर लिए वो काफी है चुप चाप कल से काम पर लगो तुम्हारे कस्टमर्स तुम्हारे बारे में पूछ रहे अरे क्या पिता जी आप भी जिन्दगी को ठीक से जीने भी नहीं देते मुझे काम पर आने का मूर नहीं है ससुर जी ससुर जी ये एंजॉयमेंट एंजॉयमेंट कहकर जुए के लिए वगेरा मेरा पूरा सोना गिर्वी रख दिये देखिए एक हफ्टे में मेरे घर से मेरी मा आने वाली है वो आने के पहले मेरे जेवर मेरे हाथ में होने चाहिए वरना मेरी मा के बारे में आप नहीं जानते दामाद है ये सब कुछ नहीं सोचेंगे इनकी हड़ी पसली तोड़ देंगे फिर अगले दिन पिता के साथ नूडल शॉप पर जाकर अच्छे से काम किया ऐसे एक हफ़ता काम करने के बाद फिर से बिमार पढ़ने का बहाना बना कर तब्यत सही नहीं है, बुखारे ये सब कहकर काम पर जाना बंद कर दिया उस पर गौर करते हुए चाटर जी एक दिन डॉक्टर को लेकर आया, अब डॉक्टर बदरी को देखकर बाहर आकर चाटर जी से देखें जो बिमार है उसे दवाई वगेरा देकर ठीक या जा सकता है, लेकिन आपके बेटे जैसों को जिने कुछ हुआ ही नहीं पर ना टक करने वालों का कुछ नहीं कर सकते कैकर चले गया, दो दिन के बाद बदरी को देखने के लिए कीरती की मा बविता वहाँ आई, अब उन्हें देखकर बदरी काफी है, वा दामा जी, तुम कुछ फिकर मत करो, ठीक दो दिन में बिना चले भी काम पर जाने के लिए मेरे पास एक आईडिया है, पूरी तरह सेट कर दूँगी, तब मन में बदरी ये क्या, सासुमा ऐसे बात कर रही है, कुछ सिट कर देगी बोल रही है, कही इन्हें हमारे जुए के बारे में और जेवर की गिरवी के बारे में पता तो नहीं चल गया फिर ऐसे ही दो दिन बीद गये, फिर एक आटो पर नूडल्स के गाड़ी सेट किया हुआ वेहिकल घर के सामने आया, बार खड़ा बदरी वो देखकर हैरान हो गया देखा दामा जी, ये तुमारे लिए बनाया गया है, अब आच से तुम आटो नूडल्स वाले हो, अब तुम्हें घुमने की जरुवती नहीं है, बस गाड़ी में रहकर नूडल्स बनाना काफी है, पैसे ही पैसे आएंगे सासुमा मेरी स्थिती जान कर भी, तुम ऐसे करोगी तो कैसे चलेगा सासुमा, भगवान देख रहे हैं सासुमा, कम से कम थोड़ी करना तो दिखाओ देखो दामा जी, मुझे तुमारे बारे में सब पता है, वही नहीं, तुम हमारी बेटी का सोना कहां कितना गिर्वी रखे हो, सब तुमारे पिता जी ने आकर बता दिया है, अब मैं यहीं रहकर जब तक वो सारे पैसे नहीं भरवाती मैं हिलूंगी भी नहीं, चुप चा आप काम पर जाओगे, या अंदर जाकर छड़ी लाकर माना शुरू करूँ, कहने से बदरी कुछ नहीं कर सका और आटो नूडल्स पर बैट कर चला गया, उस दिन से लोगों के घर के पास ही जाकर आटो नूडल्स गाड़ी पर ही नूडल्स बनाना शुरू किया, ऐसे घर परिदारी से मुक्त हो गया, ऐसे कुछ दिनों में ही बदरी का व्यापर खुब चला, एक दिन बबी तक बदरी के पास आकर देखो दामा जी, मैं गाम जा रही हूं, तुम वापस पेड के नीचे जुवा खेलते हुए दिखाए दिये, इस बार सिर्फ मैं नहीं आउंगी पूरा फैमिली आ जाएगा दामा जी, वही नहीं, फैमिली में एक-एक व्यत्ती, एक-एक ओटो नूडल्स लेकर आएंगे, और वो सब में भी सिर्फ तुमें ही बनाना होगा, समझे? बापरे, पूरी फैमिली, नहीं सासुमा, नहीं, तुम जो ओटो नूडल्स गाड़ी दिये, वो एक दिन छुट्टी लिये बिना, अच्छे से चला कर, आपके गाड़ी का अच्छा नाम लेकर आऊंगा, सासुमा, प्लीज, कम से कम अब तो जीने दो फिर बबीता वान से चली गई